अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, Slide Education में आपको वेलकम कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम डिस्कस करेंगे different between hardware and software. Software और hardware में क्या बेसिकली डिफरेंट बिटवीन है। तो सबसे पहले चलते हैं, software is that part of a computer which you can not touch. सबसे पहले एक software क्या होता है, software एक कंप्यूटर का प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर में रन करता है, हम इसे टच नहीं करते कर सकते हैं, सिर्फ उसे हम देख सकते हैं। They are the programs and applications that run on a computer system. सबसे पहले ये क्या होते हैं, ये एक किस्म के प्रोग्राम्स होते हैं और एप्लीकेशंस होती हैं जो कंप्यूटर में सिर्फ रन ही करती हैं। Hardware सब और आते हैं अब हार्डवेयर्स के बारे में। तो हार्डवेयर्स क्या करते हैं, hardwares is unless metal and silicon parts without softwares. सबसे पहले ये hardware क्या होते हैं, hardware एक मेटल के पार्ट होते हैं, मेटल और सिलिकॉन्स के पार्ट्स होते हैं। This enables peoples to perform different task on computers. इसके थ्रू क्या करते हैं, बेसिकली hardware के थ्रू पीपल्स जो कंप्यूटर के डिफरेंट जो पार्ट टास्क होती हैं वो टास्क बेसिकली इसके थ्रू परफॉर्म कर सकते हैं पीपल। अब आते हैं बेसिकली यहाँ पर आप देख रहे हैं यह एक पिक्चर से, यहाँ पर एक hardware लिखा होगा, यहाँ पर सीडी है और यहाँ पर एक software है। ये बेसिकली software है, वो ये hardware है। अब आते हैं इस एग्जांपल के थ्रू, एक good examples for any easy under understanding of hardware software definition is Microsoft Office 2007 CD। सबसे पहले आते हैं, यहाँ पर देख रहे हैं आप, यहाँ पर सीडी माइक्रोसॉफ्ट 2007 की ये सीडी है, इसे हम hardware कहेंगे। The actual compact disc is the hardware. अब डिस्क जो है वो hardware है, while the program on the CD is the software. Basically जो सीडी में बेसिकली प्रोग्राम पड़ा हुआ है उसे हम क्या कहेंगे, software करेंगे, software कहेंगे। जो ये hardware आपको सीडी नज़र आ रही है इसे हम hardware कहेंगे क्योंकि हम इसको देख भी सकते हैं और टच भी कर सकते हैं। वाइल इसके अंदर जो software बेसिकली लोड हुआ है तो हम उसको सिर्फ ही कंप्यूटर में ही देख सकते हैं और उसे हम टच नहीं कर सकते, तभी हम इसको कहेंगे software. Thank you friends. Friends आपका अब अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you friends.